अगर प्रधान मंत्री का अपमान नहीं करेंगे तो टी एमसी में जगा क्या से मिलेगी ये बयान अगनी मित्रा पॉल आपको बता दें पक्षिम बंगाल की महासचिव अगनी मित्रा पॉल का ये बयान जब चर्चाओं में आया तो राजुनीती तेज हो गई त्रडमूल कॉंग्रेस पर हमला बोला गया हमला बोलते हुए अगनी मित्रा पॉल ने क्या कुछ कहा चलिए आपको सुनाते हैं अगर आप बधान मंत्री जी को अपमान नहीं करेंगे तो आपको टीमसी में जगा कैसे मिलेगा मीमीक्री तो ममता बैने जी भी किये थे जब मनमोहन सिंग जी प्राइम मिनिस्टर थे एक चानल में आके तो जो माता है माता जी पाटी के वो अगर मीमीक्री करना ही बच्चों को सिखाते हैं तो बच्चे तो वही सीखेंगे ना पलान बाने जी उनको अभी शायद मालूम चल रहे हैं उनके उमर के लिए कि वो साइड लाइन होते जा रहे हैं तो टीमसी के अभी जो न्यू जेनरेशन का कैप्टन अभी शेक बाने जी जो कर रहे हैं वो जैसे हम लोग देख रहे हैं जितना भी थोरा सीनियर सिटिजन के तरफ जा रहे हैं ऐसा लोगों को साइड लाइन किया जा रहे तो रेलेवेंट रखने के लिए उनको थोड़ा यह सब करना पड़े है और बाकी तो देखिए टीमसी का यह संस्कृति है अगर आप बधान मंत्री जी को अपमान नहीं करेंगे तो आपको टीमसी में जगा कैसे मिलेगा आपको टीमसी में रहने के लिए प्राइम मिनिस्टर को बिलो देल्ट अटाक करना पड़ेगा हमार माने निसराष्ट्र मंत्री को अटाक करना पड़ेगा हमारे द्वापति मुर्मु जी को अटाक करना पड़ेगा हमारे वाइस प्रेसिदेंट जग्दीध धनकर जी को अटाक करना पड़ेगा हमारे महिला विदायक सांगसत भाचपा के विदायक सांगसत अटाक करना पड तो जो माता है, माता जी पाटी के, वो अगर मिमिक्री करना ही बच्चों को सिखाते हैं, तो बच्चे तो वही सिखेंगे ना, माता जी पिता जी जो सिखाते हैं वही सिखेंगे, तो यहां भी वही सिख रहे हैं, कोई अनुशाशन नहीं, कोई बरो का सम्मान करना नहीं, तो देखा आपने पक्षिम बंगाल की महासचिव अगनी मित्रपॉल ने बयान देते हुए कॉंग्रेस पर हमला बोला प्रडमूल कॉंग्रेस पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा जैसा मा करेगी वैसा ही तो बच्चे सीखेंगे मा में उन्होंने ममता बनरजी का नाम लिया जी हां बाचपा की पक्षिम बंगाल की महासचिव अगनी मित्रपॉल ने द्रडमूल कॉंग्रेस पर इसकदर निशाना सादा है जो कि अब चर्चा का विशह बना हुआ है